नमस्कार बच्चों, जवाहर नवोदय विद्यालय नांदेड़ के इस ऑनलाइन सेशन में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा सातवीं की विषय हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग दो की पहली कविता, जिसका शीर्षक है HUM PANCCHI UNMUKT GAGAN KE, भाग छः में कविता के पद्यांश को पढ़ते हुए उसके प्रश्नों के उत्तर देंगे। कविता HUM PANCCHI UNMUKT GAGAN KE। कविता के कवि हैं शिव मंगल सिंह सुमन जी। कविता का अगला पद्यांश है, हम ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। इन पंक्तियों में कवि पक्षियों के माध्यम से कहना चाहता है कि पक्षियों की इच्छा होती है कि वे उड़ते हुए आसमान की सीमा को पाना चाहते हैं। उनकी इच्छा खुले नीले आसमान में उड़ने की है। वो लाल किरण सी, यानी कि सूर्य की लाल किरण के समान अपनी चोंच को खोलकर तारों के समान अनार के दानों को चुगना चाहते हैं। और ये कार्य केवल वे खुले आसमान में ही उड़कर कर सकते हैं, पिंजरे में बंद होकर नहीं। इसलिए पक्षी चाहते हैं, उनकी इच्छा है कि वे आसमान में उड़ते हुए अपनी लाल चोंच से तारों के को चुगे, जो कि अनार के दानों के समान तारों को चुगना चाहते हैं। इस पद्यांश के प्रश्नोत्तर हैं। पहला प्रश्न, पक्षी किसकी सीमा पाना चाहते हैं? दूसरा प्रश्न, पक्षी की चोंच को किसके समान बताया गया है? तीसरा प्रश्न, पक्षी क्या चुगना चाहते हैं? चौथा प्रश्न, नभ शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। पांचवा प्रश्न, तारक शब्द का अर्थ क्या है? इस पद्यांश के इन प्रश्नों के उत्तर आपको लिखने हैं। अगला पद्यांश, होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। इस पद्यांश में कवि पक्षियों के माध्यम से कहते हैं कि पक्षी अपने पंखों से सीमाहीन क्षितिज आसमान को छूना चाहते हैं, जिस आसमान की कोई सीमा नहीं होती, सीमाहीन है, और क्षितिज जहाँ आसमान और धरती मिलते हैं और उस दूरी तक, इतनी ऊंचाई तक वो आसमान में उड़ते हुए उड़ान भरना चाहते हैं और अपने ही अपने ही पंखों से वो क्षितिज तक जाने की प्रतिस्पर्धा, मुकाबला करना चाहते हैं। और इसमें वो या तो क्षितिज मिलन बन जाता, या तो वो क्षितिज को पा लेना चाहते हैं, या फिर अगर वो अपने इस प्रयास में असफल हो जाते हैं तो हंसते हंसते ही अपने प्राणों को त्याग देना चाहते हैं। यानी कि वे उड़ते हुए अपने कार्य केवल आसमान की ऊंचाइयों में उड़कर आज़ादी से ही पूरा कर सकते हैं, पिंजरे में बंद होकर नहीं।
इस पद्यांश के प्रश्नोत्तर हैं। पहला प्रश्न, सीमाहीन क्षितिज का क्या अर्थ है? दूसरा प्रश्न, पक्षी किससे होड़ा होड़ी करना चाहते हैं? तीसरा प्रश्न, तनती सांसों की डोरी का क्या अर्थ है? चौथा प्रश्न, क्षितिज कब मिलन बन जाता है? पांचवा प्रश्न, पक्षी शब्द के दो पर्यायवाची अर्थ लिखिए। इस पद्यांश में से आपको इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। कविता का अगला पद्यांश, नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन भिन कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। इसमें पक्षी कहते हैं कि चाहे हमें पेड़ की शाखा पर रहने के लिए नीड़ ना दो, यानी कि घोंसला ना दो, आश्रय छिन भिन कर डालो, चाहे हमारा जो रहने का स्थान है वो छिन भिन कर डालो, तोड़ डालो, लेकिन अगर भगवान ने हमें उड़ने के लिए पंख दिए हैं तो हमारी इस बेचैन भरी उड़ान में कोई बाधा न डालो। पक्षी चाहते हैं कि अगर भगवान ने हमें पंख उड़ने के लिए दिए हैं तो पिंजरे में बंद करके हमारी इस उड़ान में बाधा न डालो, हमें आज़ादी से रहने दो। इस पद्यांश के प्रश्नोत्तर हैं। पहला प्रश्न है, नीड़ शब्द का अर्थ लिखिए। दूसरा प्रश्न, पक्षी किसे छिन्न भिन्न कर देने के लिए कह रहे हैं? किसे छिन्न भिन्न कर डालो। तीसरा प्रश्न, पक्षियों को क्या बात पसंद नहीं है? चौथा प्रश्न, उड़ान शब्द में से मूल शब्द और प्रत्यय लिखिए। पांचवा प्रश्न, पक्षियों को पंख किसने दिए हैं? तो इस पद्यांश में से आपको इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। धन्यवाद।